हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Shiv Tech Smart में। अभी के टाइम पे एक ही शब्द चारों तरफ गूंज रहा है, सेल सेल सेल। जैसा कि आपको पता है कि amazon की great indian festival sale और flipkart की big billion day sale start होने वाली है 27 सितंबर से। और प्राइम मेंबर्स और flipkart प्लस मेंबर्स के लिए ये सेल एक दिन पहले स्टार्ट हो जाएगी मिडनाइट 12 बजे से। तो आज मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूं टॉप बेस्ट लैपटॉप है। और जो हमारे रेगुलर व्यूवर्स हैं उनको पता है कि हम अधिकतर लैपटॉप्स के रिव्यूज करते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि सेल के दौरान काफी सारे वीडियोस आपको देखने को मिल जाएंगे, आपका कहीं ना कहीं फायदा होने वाला है। इस वीडियो में बेस्ट लैपटॉप सजेस्ट करने से पहले यहां मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूं। अगर आपको इस फेस्टिवल सेल में ह्यूज डिस्काउंट गेन करना है तो आपके पास क्रेडिट कार्ड होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, सेल से पहले क्रेडिट कार्ड का जुगाड़ कर लेना। जो मैंने लिस्ट में पहला लैपटॉप रखा है वो है HP Pavilion 15 EH1047AU, जो आता है Ryzen 5 5500U processor के साथ है, 6 कोर 12 थ्रेड है, सिक्सटीन जीबी की D D R four thirty two hundred megahertz की रैम लगी हुई है ड्यूअल चैनल में। और आप इस लैपटॉप में मैक्सिमम अपग्रेड कर पाओगे थर्टी टू जीबी तक है। और इस लैपटॉप में मुझे अच्छी बात यह लगी, आजकल क्या है काफी सारे यूजर से जब भी लैपटॉप परचेज करते हैं तो वो गेमिंग वगैरह भी करते हैं और उनको हाई स्टोरेज की नीड रहती है। तो इस लैपटॉप में आपको वन टीबी की PCI NVMe SSD देखने को मिल जाती है। और कहीं ना कहीं मैं ये कह सकता हूं कि वन टीबी का स्टोरेज आपके लिए काफी सफिशिएंट रहने वाला है और एमडी रेडियन के ग्राफिक्स मिल जाते हैं। यहाँ मैं आपको बता दूं, पेविलियन सीरीज का लैपटॉप है तो बिल्ड क्वालिटी आपको काफी शानदार देखने को मिल जाती है, सारे एसेसरीज पोर्ट्स देखने को मिल जाएंगे और साथ ही फुल साइज का बैकलिट कीबोर्ड मिल जाता है। की ट्रेवल का स्पेस आपको इस कीबोर्ड में काफी शानदार देखने को मिल जाएगा। साथ ही इस लैपटॉप में काफी अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले भी मिल जाती है, 15.6 इंच की full H D IPS anti glare display, जिसकी ब्राइटनेस 250 निट्स और कलर गैमेट 45% NTSC। देखो यहाँ मैं आपको बता दूं, आईपीएस डिस्प्ले है तो आपको काफी नेचुरल कलर देखने को मिल जाएंगे। ये लैपटॉप उन ऑडियंस को टारगेट करता है जिनको बिल्ड क्वालिटी, डिजाइन, परफॉर्मेंस और एक अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले चाहिए और साथ ही एक हाई स्टोरेज चाहिए, तो उनके लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। और इस लैपटॉप का मैंने डेडिकेटेड रिव्यू चैनल पे अपलोड कर रखा है, आप जाके देख सकते हो। काफी सारे व्यूअर्स ये बोल सकते हैं कि 2024 चल रहा है और राइजन की 5000 सीरीज का प्रोसेसर के साथ मैं लैपटॉप सजेस्ट कर रहा हूं। देखो फ्रेंड्स, यहाँ मैं आपको बता दूं, राइजन की 5000 सीरीज के प्रोसेसर ने काफी अच्छा परफॉर्म किया था। और इस लैपटॉप की अगर मैं प्राइस की बात करूं तो नॉर्मल प्राइस रहती है इसकी 52,000 है, लेकिन इस फेस्टिवल सेल में आपको आराम से 46,000 के बजट में ये लैपटॉप मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप थोड़ा सा बजट को पुश कर सकते हो तो इसी सेम सीरीज में एक और मॉडल आता है HP Pavilion 15 EH1147AU, U. वहाँ आपको Ryzen seven fifty seven hundred U processor देखने को मिल जाएगा। बाकी के स्पेक्स आपको सेम देखने को मिल जाएंगे। उसकी नॉर्मल प्राइस रहती है फिफ्टी एट थाउजेंड, लेकिन इस सेल में आपको आराम से वो लैपटॉप फिफ्टी टू थाउजेंड के बजट में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स देख लेना, आपका जैसा बजट हो आप उस लैपटॉप के लिए जा सकते हो। नेक्स्ट लैपटॉप जो मैं सजेस्ट करने जा रहा हूं, मैं उन ऑडियंस को ध्यान में रखते हुए बता रहा हूं जिनको थिक एंड स्लिक लैपटॉप चाहिए, कॉम्पैक्ट साइज का लैपटॉप चाहिए और साथ ही पावरफुल प्रोसेसर के साथ वो लैपटॉप आए। मैं बात कर रहा हूं लेनोवो आइडियापैड स्लिम थ्री की, फोर्टीन इंच के साथ ये आता है। इसमें मिल जाता है Intel core i five twelve four fifty H processor है, एट कोर ट्वेल्व थ्रेड। देखो प्रोसेसर काफी पावरफुल रहने वाला है। सिक्सटीन जीबी की D D R five forty eight hundred megahertz की ऑन बोर्ड रैम लगी हुई है। और वैसे मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, आप इस लैपटॉप में रैम को अपग्रेड नहीं कर पाओगे, लेकिन सिक्सटीन जीबी रैम है और वो भी डी डी आर फाइव है, तो आपके लिए काफी सफिशिएंट रहने वाली है। और इस लैपटॉप में आपको इंटेल यू एच डी ग्राफिक्स देखने को मिल जाएगा। फुल साइज का आपको इसमें कीबोर्ड दिया हुआ है और बिल्ड क्वालिटी काफी शानदार दी हुई है। ये लैपटॉप मिलिट्री ग्रेड सर्टिफाइड है और आपको भी पता है कि जो लैपटॉप मिलिट्री ग्रेड सर्टिफाइड है उसकी बिल्ड क्वालिटी काफी औसम देखने को मिल जाती है। साथ इस लैपटॉप में वेबकैम में प्राइवेसी शटर दिया हुआ है और इस लैपटॉप का वेट है ओनली वन पॉइंट थ्री के जी, तो आप इस लैपटॉप को कहीं भी ट्रेवलिंग में आसानी से कैरी कर पाओगे। और इस लैपटॉप में विंडोज इलेवन मिल जाएगी, साथ ही आपको Microsoft Office twenty twenty one life time activation मिल जाता है। इस लैपटॉप में फोर्टी सेवन वॉट आवर की बैटरी लगी हुई है, तो बैटरी बैकअप से आप ज्यादा उम्मीद मत रखना क्योंकि एस सीरीज का प्रोसेसर लगा हुआ है। और साथ ही इसमें फोर्टीन इंच की full H D anti glare display देखने को मिल जाती है। देखो फ्रेंड्स, ओवरऑल ये लैपटॉप काफी पावरफुल है। इस लैपटॉप की जो नॉर्मल प्राइस रहती है वो है फिफ्टी थ्री थाउजेंड और इस फेस्टिवल सेल के दौरान ये लैपटॉप आपको आराम से फिफ्टी थाउजेंड के अंडर में ही मिल जाएगा। देखो यहाँ मैं आपको बता दूं, इस लैपटॉप में आप आराम से day to day task, multitasking और हाई एंड टास्क भी आप आसानी से कर पाओगे। देखो एस सीरीज का प्रोसेसर लगा हुआ है तो सीपीयू इंटेंसिव टास्क आप इस लैपटॉप पे आसानी से रन करा पाओगे। नेक्स्ट लैपटॉप जो मैं आपको सजेस्ट करने जा रहा हूं, ये गेमिंग लैपटॉप तो नहीं है, लेकिन गेमिंग जैसे ही परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड करवा देगा। मैं बात कर रहा हूं एसूस वीवोबुक के sixteen X creator series laptop की। देखो फ्रेंड्स, इसमें काफी पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। I five twelve five hundred H processor लगा हुआ है, ट्वेल्व कोर सिक्सटीन थ्रेड। और यहाँ मैं आपको बता दूं, ट्वेल्व फोर फिफ्टी एच प्रोसेसर से आपको फाइव परसेंट बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी ट्वेल्व फाइव हंड्रेड एच प्रोसेसर में। सिक्सटीन जीबी की D D R four thirty two hundred megahertz की रैम लगी हुई है। और यहाँ मैं आपको बता दूं, इसमें एट जीबी ऑन बोर्ड आपको रैम देखने को मिल जाएगी। रैम का एक एक्स्ट्रा स्लॉट और मिल जाता है, तो आप मैक्सिमम इस लैपटॉप में ट्वेंटी फोर जीबी तक अपग्रेड कर सकते हो। वैसे इसी सेम सीरीज में, इसी सेम मॉडल में आपको एट जीबी वेरिएंट वाला भी लैपटॉप मिल जाएगा। तो मेरा पर्सनल ओपिनियन यही है कि जब आप इतने पैसे इन्वेस्ट कर रहे हो तो कहीं ना कहीं सिक्सटीन जीबी रैम के लिए ही आप जाओ, क्योंकि आपको बेटर परफॉर्मेंस सिक्सटीन जीबी रैम में ही देखने को मिलेगी। फाइव वन टू जीबी की P C I N V M E gen four S S D दी हुई है और जैसा कि मैं आपको हर वीडियो में बोलते रहता हूँ कि जेन थ्री के कंपैरिजन में जेन फोर एस एस डी की रीड एंड राइट स्पीड काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। और ये लैपटॉप मिलिट्री ग्रेड सर्टिफाइड है, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी दी हुई है और साथ ही वन एटी डिग्री की हिंच मिल जाती है, तो लॉन्ग टाइम तक हिंच में ऐसी कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। और साथ ही इस लैपटॉप में आपको Microsoft Office twenty twenty one life time activation मिल जाता है। फिफ्टी वॉट आवर की बैटरी लगी हुई है, तो बैटरी बैकअप से आप ज़्यादा उम्मीद मत रखना क्योंकि सिक्सटीन इंच का लैपटॉप है। बेसिक यूजेज में आपको आराम से तीन घंटे के आसपास बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। और साथ ही एस सीरीज का प्रोसेसर लगा हुआ है तो पावर कंज्यूम ज़्यादा करेगा ही लैपटॉप है। और साथ ही सिक्योरिटी के लिए आपको वेबकैम में प्राइवेसी शटर भी मिल जाता है। साथ ही इस लैपटॉप में फुल साइज बैकलिट कीबोर्ड दिया हुआ है। ओवरऑल इस लैपटॉप की परफॉर्मेंस आपको काफ़ी शानदार देखने को मिल जाएगी। मैंने इसी सेम सीरीज में ऑलरेडी लैपटॉप का रिव्यू कर रखा है, आप जाके चैनल पे विजिट कर सकते हो। इस लैपटॉप की डिजाइन, बिल्ड क्वालिटी और परफॉर्मेंस के साथ साथ आपको डिस्प्ले क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। सिक्सटीन इंच की W Q X G A full H D anti glare display दी हुई है और आप इस लैपटॉप को आउटडोर में भी यूज कर पाओगे क्योंकि थ्री हंड्रेड निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है। और इस लैपटॉप पे अगर आप गेमिंग करोगे तो फुल एच डी रेजोल्यूशन के साथ आपको आराम से सेवेंटी से एट्टी एफ पी एस की फ्रेम रेट मिल जाएगी, जो कि काफी अच्छी है। और कहीं ना कहीं मैं ये कह सकता हूं कि ये लैपटॉप प्रोफेशनल यूजर्स को भी टारगेट करता है। इस लैपटॉप की अगर मैं नॉर्मल प्राइस की बात करूं तो ये फिफ्टी एट थाउजेंड में लिस्टेड है और फेस्टिवल सेल के दौरान ये लैपटॉप आपको आराम से फिफ्टी टू थाउजेंड के बजट में मिल जाएगा, सिक्सटीन जीबी वेरिएंट है, क्योंकि इसमें आपको R T X twenty fifty G D D R six से फोर जी बी का ग्राफिक्स कार्ड भी मिल जाता है। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस के साथ इस लैपटॉप में आप गेमिंग भी कर पाओगे। नेक्स्ट लैपटॉप जो मैं आपको सजेस्ट करने जा रहा हूं, ये डेल लवर्स को ध्यान में रखते हुए मैंने ये लैपटॉप इंक्लूड किया है। मैं बात कर रहा हूं डेल इंस्पिरॉन थ्री फाइव थ्री जीरो की। इसमें मिलता है इंटेल का latest processor I five thirteen thirty four U, ten core twelve thread और ट्वेल्व एम बी की कैश मेमोरी मिल जाती है, सिक्सटीन जीबी की रैम मिल जाती है, फाइव वन टू जीबी की एस एस डी लगी हुई है और वही इंटेल के ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं। साथ ही इस लैपटॉप में फुल साइज बैकलिट कीबोर्ड दिया हुआ है, की ट्रेवल का स्पेस वो भी काफी शानदार देखने को मिल जाता है। इस लैपटॉप में आपको Microsoft Office home and student twenty twenty one life time activation मिल जाएगा। देखो आपको पता है डेल के लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी काफी शानदार देखने को मिल जाती है। देखो इस लैपटॉप में परफॉर्मेंस के साथ साथ आपको एक अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले भी प्रोवाइड की जाती है। 15.6 इंच की full H D W A anti glare display दी हुई है, जिसकी ब्राइटनेस 250 निट्स और कलर गेमेट 45% एन टी एस सी देखने को मिल जाता है। और इस लैपटॉप में आपको आराम से चार घंटे के आसपास बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। और मुझे इस लैपटॉप की अच्छी बात यह लगी, इसमें आपको 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट मिल जाती है। तो कहीं ना कहीं आप इस लैपटॉप पे गेमिंग करोगे तो आपको एक्सपीरियंस काफी नेक्स्ट लेवल रहने वाला है। वैसे यहाँ मैं आपको बता दूं प्रॉपर गेमिंग लैपटॉप नहीं है, लेकिन वही है कैजुअली आप इस लैपटॉप पे गेमिंग कर पाओगे। देखो ओवरऑल लैपटॉप काफी अच्छा है। इस लैपटॉप की अगर मैं प्राइस की बात करूं तो शायद अभी ये लिस्टेड है फिफ्टी एट थाउजेंड में, लेकिन फेस्टिवल सेल में ये लैपटॉप आपको आराम से 50,000 के बजट में मिल जाएगा, सिक्सटीन जीबी वेरिएंट वाला। एट जीबी वेरिएंट 50,000 के अंडर में ही देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स देख लेना, अगर आप लोगों का बजट 50,000 के आसपास है और अगर आप एक डेल लवर हो तो आप इस लैपटॉप के लिए जा सकते हो। और लिस्ट का लास्ट लैपटॉप जो मैं आपको सजेस्ट करने जा रहा हूं फ्रेंड्स, इस बजट में one of the best best laptop रहने वाला है। मैं बात कर रहा हूं Acer Swift Go 14 OLED laptop की। देखो फ्रेंड्स, यहाँ मैं आपको बता दूं काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिल जाता है और वो भी इंटेल का लेटेस्ट है आई फाइव थर्टीन फाइव हंड्रेड एच प्रोसेसर इसमें देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी पावरफुल है, ट्वेल्व कोर सिक्सटीन थ्रेड है। और यहाँ मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, ये लैपटॉप इंटेल ईवो सर्टिफाइड है और इस लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी भी आपको काफी शानदार देखने को मिल जाएगी। सिक्सटीन जीबी की D D R five forty eight hundred megahertz की रैम लगी हुई है ऑन बोर्ड। यहाँ फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं सिक्सटीन जीबी की रैम आपको डी डी आर फाइव तो मिल रही है, लेकिन आप इन फ्यूचर में इस लैपटॉप में रैम अपग्रेड नहीं कर पाओगे। फाइव वन टू जीबी की P C I N V M E gen four S S D दी हुई है और आपको भी पता है कि जेन फोर एस एस डी की स्पीड काफी शानदार देखने को मिल जाती है। लेटेस्ट वाईफाई सिक्स देखने को मिल जाएगा और इंटेल आयरिस एक्सी ग्राफिक्स दिया हुआ है, एट जीबी की शेयर्ड मेमोरी के साथ आता है। साथ ही इस लैपटॉप में फुल साइज का बैकलिट कीबोर्ड दिया हुआ है और साथ ही आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस से 2021 लाइफ टाइम एक्टिवेशन मिल जाएगा। साथ ही इस लैपटॉप की डिजाइन, बिल्ड क्वालिटी, परफॉर्मेंस सब कुछ आपको बेस्ट देखने को मिल जाएगा और उसी के साथ एक काफी प्रीमियम क्वालिटी की डिस्प्ले भी मिल जाती है। 14 इंच की थ्री के ओलेड डिस्प्ले देखने को मिल रही है, जिसका रेजोल्यूशन 2880 बाई 1800 दिया हुआ है। और फ्रेंड्स आप इस लैपटॉप को आउटडोर में भी यूज कर पाओगे क्योंकि 500 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है और साथ ही 100% D C I P three colour gamut देखने को मिल जाएगा। ओवरऑल डिस्प्ले क्वालिटी काफी शानदार देखने को मिल रही है। अगर आप अधिकतर मीडिया कंजप्शन वगैरह करते रहते हो, ओ टी टी ऐप्स पे ज्यादा टाइम स्पेंड करते हो तो ओलेड डिस्प्ले है तो आपको one of the best experience देखने को मिलेगा। साथ ही 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट दी हुई है। देखो ओवरऑल फ्रेंड्स यहाँ मैं आपको बता दूं ये लैपटॉप है वन ऑफ द बेस्ट है जिस प्राइस पे ये आ रहा है। अभी शायद ये लैपटॉप लिस्टेड है 56,000 में और फेस्टिवल सेल में ये लैपटॉप आपको आराम से 50,000 के बजट में मिल जाएगा। इस बजट में मुझे ये लैपटॉप है वन ऑफ द बेस्ट लग रहा है, बिना किसी डाउट आप इस लैपटॉप के लिए जा सकते हो। सो फ्रेंड्स यही थे बेस्ट लैपटॉप जो भी मैंने आपको सजेस्ट किए हैं। इन लैपटॉप्स के रिगार्डिंग आपको कोई भी क्वेश्चन, कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट्स करके बताना। सो आई होप आपके लिए ये वाला वीडियो यूजफुल रहा होगा। So thanks for watching, have a nice day. जय हिंद, वंदे मातरम।